हाई प्रेंट्स मैं मीना मेरे कीचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे मसाला पीनट चाट बहुत ही जटपट बनने वाली रेस्पी है अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइ करना ना भूले मसाला पीनट चाट बनाने की सामगरी है एक कब भूनी हुई मुंफली एक बड़ा टमाटर है जिसे हमने बारिक काट लिया है दो चमज ग्रेट किया हुआ गाजर दो चमज बारिक कटा हुआ प्याज एक चमज हरा धनिया पत्ता बारिक कटा हुआ एक बड तीहाई चम्मच नमक, एक पिंच हीन, एक छोटी चम्मच नीबू का रस, छे से साथ करी पत्ता, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक तीहाई चम्मच रेड़ चिले पाउडर. प्यान गरम हो गया है, तेल डालेंगे, तेल गरम हो गया है, करी पत्ता डालेंगे, करी पत्ता खोड़ा सा फ्राई हो गया है, खंदी पाउडर डालेंगे, हीन डालेंगे, रेड़ चिली पाउडर डालेंगे, काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, मिला लेंगे, सारी चीजो को हमने अच्छे से मिला लिया है भूनी हुई मुंफली डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे मुंफली को हमने मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम ग्यास को बंद करेंगे और मुंफली को बाउल में निकाल लेंगे ऐसे कि बुणी हुई मूम्फली को हमने बाउल में निकल लिया है अब इसमें हम कटा हुआ टमाटर डालेंगे ज़्क कि टालेंगे गरेट किया हुआ गाजर डालेंगे ज़्क बेटा हुआ हरा धन्या पत्ता डालेंगे चाट मसाला डालेंगे नमक स्वात के अनुसार डालेंगे नीबू का रज डालेंगे सारी सामगरी को हम अच्छे से मिला लिया है हमारा मसाला पीनट चाट बनकर तयार है अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे प्लेट में हमने निकाल लिया है अब हम प्याद से गार्निस करेंगे प्लेट में हरा धनिया पत्ता डालेंगे उपर से मसाला पीनट चाट बनकर तयार है इसी तरह से आप भी बनाईए जब भी आपका कुछ चटपटा खाने का मन हो खाईए और कमेंट पर बताईए कि मेरी रेस्पी कैसी बनी अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें चलिए मिलते ही अगले रेस्पी के साथ धन्यवाद